हम इंसानों की दुनिया से दूर किसी कोने में एक ऐसी अदभूद और अनोखी दुनिया भी है, जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कुदरत का ही राच चलता है। यहाँ की एक्स्ट्रीम कंडिसन में सर्वाइब करने के लिए छोटे से लेकर बड़े तक हर एक जीव 24 घंटे जीत तोड कोसिस में लगे रहते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेक्या हैं एमाजॉन जंगल। पर बड़े होते हैं और फिर नस्ट होकर यहाँ की मिट्टी में ही मिलकर नस्ट हो जाते हैं। चलिए अब एक नजर डालते हैं इस जंगल की भविश शुंदरता पर। लाखों किलोमीटर के एरिय में फैला हुआ इस जंगल को धरती पर कुदरत की सबसे खूपसूरत सनचना माना जाता है। यहाँ पर दुनिया के सबसे अनोके क्रेचर्स पाय जाते हैं। इसकी खूपसूरती में यहाँ पर कुदरत ने हजारों अलग-अलग तरह के पेड़ पौधों की प्रजातियों का निर्मार किया है। यह जंगल जितना खूपसूरत है उतना ही अमैजिंग भी है। इस जंगल में फैले हुए यह पेड़ पौधे इस जंगल की खूपसूरती के लिए ही नहीं बलकि यह तो हमारी दुनिया के लिए भी काफी महत्पूर्ण है। यह जंगल सिर्फ इन जानवरों के लिए ही नहीं बलकि हमारी धरती और हम इंसानों के लिए भी काफी एहम भूमिका निभाती है। अभी तक वैग्यानिक पता लगा चुके हैं। लेकिन उनका मानना है कि अभी भी इस जंगल में इससे कई ज्यादा अंदेखे जीव भी मौजूद हैं। जो समय समय पर इनसान की नजर के सामने आकर उने चौका देते हैं। इस जंगल की विशालता का पता यहीं से लगाया जा सकता है कि यहाँ वैग्यानी खर तीन दिन में एक नए जीव की खोच कर निकालते हैं। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि यह जंगल इतना बड़ा है कि यह ब्राजील, पेरू, कॉलंबिया और वेनुजुएला जैसे नौ बड़े दिसों तक फैला हुआ है। अधिक बारिश होने से यह नदिया आसपास के इलाकों के लिए ड्रेनेज का काम करती हैं। इस जंगल में लगबग हर एक जीव और यहां तक की इनसानों के लिए बड़ा खतरा बन सकते हैं। क्योंकि यहां के जंगल की धरती के साथ-साथ पानी में भी आतंग मचाये रखता है। इस जंगल में घूमने वाला यहां कितना खतरनाक होगा। यह सबी चीजें इसे एमेजॉन जंगल का सबसे बड़ा शिकारी बना देता है। कहा जाता है कि एमेजॉन के इन जंगलों में 10,000 से भी ज्यादा कैमन पाये जाते हैं। इतनी संख्या में इकठा होने के बाद शायद ही कोई जीव इनका भोजन बनने से बच बाता होगा। अमेजॉन की नदी और खाड़ी इलाकों में पाये जाने वाले या कैमन भी धरती के खतरनाग जीवों में से एक माने जाते हैं। यही कारण है कि इसे पोईजन डार्ट फ्रॉग नाम से भी जाना जाता है। यह मचली बदनाम है अपने हमला करने की अक्रामक तरीके के लिए। वैसे तो यह मचली ज्यादा तर प्लांट मरे हुए जीवों और इंसेक्ट्स को ही खा कर गुजारा करते है। शिकार करने के लिए इसका आकार 12 फिट तक लंबा हो जाता है या देखने में तो खतरनाक लगती ही है थी किसी प्रकार से इसका नेचर भी काफी अग्रेस्वी होता है। हमें उमीद है कि आपने हमारी आज की इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया जाना और सीखा तो जरूर होगा। इस महत्पूर्ण जानकारी को अपने दोस्तों के साथ साजा करने के लिए इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करना न भूलें। और ऐसी ही और भी important information से भरी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर बेल आइकॉन को on करना न भूलें। अगर आपकी इस वीडियो से जूड़ी किसी तरह की कोई राय है या फिर किसी और टापिक पर आपकोई वीडियो चाहते हो तो आप मुझे comment box में जरूर बताएं। मैं हूँ आपका दूसरोहित फिर मिलता हूँ आपसे ऐसे ही एक और amazing वीडियो के साथ तब तके लिए नमस्काल।